नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। आज तारीख है आपकी 9 फरवरी 2023 की। शिक्षा संबंधित क्या सभी अपडेट ही करके सभी की बात करते हैं। लास्ट में कुछ करंट अफेयर की बात करेंगे। सबसे पहली अपडेट आपकी रीट का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है वो निकल आया है और सात तारीख को इसे जारी किया गया था। इसमें जो परीक्षा की सभी तिथियाँ हैं उसको लेकर के यहाँ अधिसूचना जारी की गई है। इसमें आपका यहाँ पर 25 दो 2023 मॉर्निंग शिफ्ट साढ़े नौ से बारह आपका परीक्षा लेवल वन की है। इसी प्रकार लेवल टू की परीक्षा 25 तारीख को ही आपका इवनिंग शिफ्ट तीन से साढ़े पाँच के समय में है। इसके अलावा अलग अलग जो पोस्ट हैं, जैसे इसमें लेवल टू में तो विज्ञान और गणित आप यहाँ देख रहे हैं, और जो सामाजिक विज्ञान है उसका 26 तारीख को है। हिंदी फिर आगे देखेंगे तो उसका 26 तारीख इवनिंग शिफ्ट है, मॉर्निंग शिफ्ट है। इसी प्रकार संस्कृत देखेंगे तो 27 तारीख मॉर्निंग शिफ्ट है। अंग्रेजी, उर्दू, पंजाबी, सिंधी ऐसे करके सभी पूरी लिस्ट यहाँ पर दे रखी है। बाकी ये भी लिखा है आप जो प्रोविजनल ई प्रवेश पत्र है वो ऑफिशियल वेबसाइट से यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और बाकी अधिक जानकारी के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट भी कर सकते हैं। अगली अपडेट है, चिकित्सा शिक्षा विभाग में 175 पदों पर होगी भर्ती। 14 से 16 फरवरी तक अभ्यर्थियों के लिए साक्षात्कार जो है वो दिए जाएंगे। प्रयागराज से न्यूज है। कई अन्य भर्ती जो विभाग है उनमें भी एक माह के भीतर जो भर्ती प्रक्रिया है वो पूरी हो जाएगी। अगली अपडेट, लोहिया नर्सिंग भर्ती परीक्षा आज तिरालीस हजार आठ सौ सत्ताईस दावेदार, देश में बयानवे केंद्रों पर परीक्षा होगी। लखनऊ से न्यूज। अगली अपडेट, जल्द आ सकता है साइंटिफिक असिस्टेंट भर्ती का परिणाम। प्रयागराज से न्यूज है। 990 पदों पर भर्ती का अंतिम परिणाम को लेकर के यहाँ बताया गया है। परीक्षा इसकी 16 से 14 से 16 दिसंबर 2022 को हुई थी। अगली अपडेट, सात दिन में हल होगा दो भर्तियों का विवाद। जूनियर हाई स्कूल में भर्ती की खुलेगी राह, उसको भी लेकर यहाँ बताया गया है। और यहाँ पर शिक्षकों और प्रधानाध्यापक के जो पद हैं उनमें जो अड़चन आ रही उसको लेकर बताया गया है। अगली अपडेट, शिक्षक प्रधानाध्यापक भर्ती विवाद एक हफ्ते में हल होगा, जो कि हमने ऊपर देखा। अंतिम सुनवाई आज है, फिर नियुक्ति को लेकर के आवेदन जो है वो आपका लेंगे। अगली अपडेट, पद से कम आवेदन आए, अब सीधे 16 से साक्षात्कार आपको देखने को मिलेगा। चिकित्सक भर्ती को लेकर के बताया गया है, प्रयागराज से जो है वो न्यूज है। अगली अपडेट, शिक्षकों की रिटायरमेंट उम्र पैंसठ साल करने की जो लेकर के मांग, लखनऊ विश्वविद्यालय की यहाँ पर बात की गई है। सिक्स नाइन थाउजेंड शिक्षक भर्ती में हलफनामा मांगा गया है और यहाँ पर नियुक्ति की मांग से जुड़ी जो अवमानना याचिका है उस पर राज्य सरकार से अनुपालन हलफनामा मांगा गया है और एक अंक देने के आदेश के अनुपालन का यहाँ पर निर्देश दिया गया है, वो यहाँ पर बताया गया है। अगली अपडेट, डिप्लोमा फार्मेसी छात्र देंगे एग्जिट परीक्षा, लखनऊ से जो है वो न्यूज़ है। पंजीयन से पहले फार्मेसी जो छात्र हैं उनको देनी होगी परीक्षा, लखनऊ से न्यूज़ है। पचास परसेंट अंक लाना होगा जरूरी, साल में दो बार होगी परीक्षा। हर परिवार की होगी एक आईडी, पोर्टल तैयार किया दिया गया है, घर बैठे आप आवेदन कर सकते हैं, लखनऊ से न्यूज़ है। और फैमिली आईडी के लिए आधारित केवाईसी, ई केवाईसी जो है वो यहाँ पर लिखा हुआ है प्रोसीजर उसका। और साइड में ये भी लिखा है जो राशन कार्ड के पात्र नहीं है वो बनवाएंगे ये परिवार कार्ड।
CTET में दूसरे की जगह परीक्षा देते गोरखपुर में दो सॉल्वर दबोचे गए, एक युवक अपने भाई की जगह और दूसरा अस्सी हज़ार रुपए लेकर के परीक्षा जो है वो दे रहा था। CTET गोरखपुर से न्यूज़ है और उसी को लेकर बताया गया है। ये भी लिखा है दोनों के पास से फर्जी प्रवेश पत्र और पैन कार्ड जो है वो बरामद हुआ है। अनुवादक भर्ती में 441 अभ्यर्थी चयनित हो गए हैं, प्रयागराज से जो है वो न्यूज़ है। और ये भी लिखा है बीच में खाली रह सकते हैं पद। यूपी में परिवार आईडी के लिए पोर्टल तैयार, जो कि मैंने आपको बताया क्या फ़ायदा होगा वो भी यहाँ पर बताया गया है कि अब आसानी से आवेदन कर पाएंगे। केंद्र व्यवस्थापक की बैठक आज होगी, प्रयागराज से जो है वो न्यूज़ है। शिक्षक छात्र छात्राओं का चिड़चिड़ापन दूर करेंगे, प्रयागराज से न्यूज़ है। बेसिक शिक्षा के तीन बड़े अवसर पर तय होगा अवमानना का आरोप, कोर्ट के आदेश के बाद जो याची है उनका स्कूलों में नहीं हुआ समायोजन। कौशल विकास केंद्र के रूप में विकसित होंगे पीएम श्री स्कूल, विद्यार्थियों को स्मार्ट जो क्लास है उसके साथ डिजिटल कंटेंट की सुविधाएं भी मिलेंगी। यहाँ से कुछ करंट अफेयर, डब्ल्यूटीसी फाइनल सात जून से होगा, उप कप्तान का खेलना तय नहीं है, ऐसा जो है वो भारत के पूर्व कोच रवि शास्त्री जो है उनका कहना है। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ लगातार पांचवी घरेलू टेस्ट श्रृंखला जीतने का मौका है और आज आपको ये ट्रॉफी का मैच देखने को मिलेगा। टेस्ट मैच है, बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी, चार मैचों की श्रृंखला का पहला मुकाबला आज से नागपुर में जो है वो होगा। टीम रोहित की आज से अग्नि परीक्षा होगी। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ लगातार पांचवी घरेलू टेस्ट श्रृंखला जीतने का मौका होगा और डब्ल्यूटीसी फाइनल वाला अपडेट हम देख चुके हैं और ये हम विज्ञप्ति ऑलरेडी देख चुके हैं। तो यही था हमारे इस ओवरऑल अपडेट में। इसी प्रकार डेली अपडेट पाते रहने के लिए चैनल सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन वाला ऑप्शन ऑन कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आए लाइक कीजिएगा और लोग से शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।